नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल sangeeta's Corner में।
किसी भी त्यौहार के लिए मिठाइयाँ जितनी ज़रूरी होती है फ्रेंड्स, namakeen भी उतना ही ज़रूरी होता है। तो इस diwali के लिए मैं लेके आई हूँ tasty nuts यानी मसाला मूंगफली की रेसिपी। इसे हम बिल्कुल मार्केट स्टाइल में बनाएंगे, जिससे ये बहुत ही क्रिस्पी और चटपटी बन के तैयार होती है फ्रेंड्स। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, पसंद आने पर लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। मसाला मूंगफली बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन में एक कप मूंगफली ले लिए हैं। ये वज़न से 200 ग्राम मूंगफली है। बस इसमें कोई ख़राब मूंगफली हो तो उसे हमें हटा लेना है और इसमें पानी डाल के इसे अच्छे से हमें धो लेना है। पानी से धोने से इसमें जो भी डस्ट होते हैं वो तो निकल ही जाते हैं, साथ में ये थोड़ा सा मॉइस्ट हो जाते हैं, जिसके कारण इसमें हम लोग जो भी मसाले और आगे की जो भी चीज़ें डालेंगे उस, उसकी कोटिंग बहुत अच्छे से हो जाती है और थोड़ा मॉइस्ट हो जाने से क्रिस्पी भी बहुत ज़्यादा बनती है। तो इसके पानी को हम लोग हटा लेंगे इस तरह से एक स्ट्रेनर में डाल के और फिर एक सूखे बर्तन में इसको हम लोग ले लेंगे। अब इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करते हैं फ्रेंड्स। तो सबसे पहले लेंगे आधा कप बेसन। तो यहाँ पे एक कप मूंगफली के दाने लिए थे, उसके हिसाब से आधा कप बेसन लेंगे और दो बड़े चम्मच चावल का आटा लेंगे। चावल का आटा डालने से ये सुपर क्रिस्पी बनके तैयार होती है, बिल्कुल बाज़ार वाली जो करारी क्रिस्पी होती है ना उस तरह से। उसके बाद एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर ले लिया है, एक चौथाई चम्मच ही लेंगे लाल मिर्च का पाउडर और दो चुटकी जैसा लेंगे बेकिंग सोडा यानी कि खाने वाला मीठा सोडा। और यहाँ पे ले लेंगे आधा छोटा चम्मच नमक। तो नमक थोड़ा सा हल्का ही रखेंगे क्योंकि इसके ऊपर से हम लोग और भी मसाले बनाएंगे इसको फ्राई करने के बाद उसके, उसमें भी हमें नमक का यूज करना है। अब इसमें लेंगे आधा छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। यदि लहसुन आप नहीं खाते हो तो सिर्फ अदरक का पेस्ट भी ले सकते हैं, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। पानी अभी बिल्कुल नहीं डालेंगे क्योंकि मूंगफली हमारा भीगा हुआ है, तो जो भी है इसमें मसाले या फिर बेसन और चावल वो उसकी कोटिंग अच्छे से हो जाने देंगे जितना उसमें मॉइस्चर है। और यहाँ देखिए थोड़ा सा जो बेसन और चावल रह गया है उसको कोट करने के लिए हम लोग यहाँ पे सिर्फ चम्मच से पानी डालेंगे। तो एक बड़ा चम्मच मैंने इसमें पानी डाला है, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इस मसाला मूंगफली को बहुत ही करारा और बिल्कुल मार्केट स्टाइल में बनाने के लिए बस यहाँ पे ध्यान रखने की चीज़ है फ्रेंड्स कि ये पानी का बिल्कुल भी ज़्यादा यूज नहीं करेंगे। तो एक चम्मच पानी डालने के बाद अच्छे से हमने मिक्स किया, उसके बाद फिर से एक चम्मच ही पानी डालेंगे और इसको भी अच्छे से हम लोग इसमें मिक्स कर लेंगे। तो एक कप मूंगफली और आधा कप बेसन के लिए सिर्फ दो चम्मच पानी का ही यूज करेंगे। और ये देखिए यहाँ पे सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं कि एक एक मूंगफली के ऊपर सारे मसालों और बेसन की कोटिंग बहुत अच्छे से आई है। यदि यहाँ पे आधा छोटा चम्मच भी पानी ज़्यादा हो जाता है तो इसकी कोटिंग होने के बजाय कोटिंग निकल जाएगी। बस यहाँ पे ध्यान देना कि पानी का ज़्यादा यूज हमें नहीं करना है। तो इसको हम लोग साइड में रख देते हैं, तब तक एक मसाला बना लेते हैं। तो इसके लिए एक बोल में मैंने लिया आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच लेंगे काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच भुना जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक छोटा चम्मच लेंगे चाट मसाला। तो दो बार मैंने आधा छोटा चम्मच करके चाट मसाले ले लिया है। उसके साथ ही लेंगे आधा छोटा चम्मच काला नमक और आप चाहें तो थोड़ा सा रेगुलर नमक भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स और बिल्कुल मार्केट वाला टेस्ट देने के लिए ये मसाला बनाना बहुत ज़रूरी है। तो ये हमारा चटपटा सा तीखा सा मसाला बन के तैयार है। इसको साइड में रख देते हैं। फ्लेम फ्लेम पे अब हम लोग तेल गरम कर लेते हैं और एक एक करके मूंगफली को इसमें फ्राई कर लेंगे। तो यदि ये थोड़ा सा भी पानी ज़्यादा हो जाएगा ना मूंगफली में तो मूंगफली आपस में चिपक जाएगी और उसको यहाँ पे एक एक करके फ्राई करने में बहुत दिक्कत होगी। लेकिन हमने बहुत ही परफेक्ट पानी डाला है तो हमारी मूंगफली बिल्कुल अलग अलग है। तो इस तरह से एक बार हम लोग हाथों में उठाएंगे और एक एक करके हम लोग गिरा देंगे। यदि कहीं कहीं एक दो मूँगफली चिपक भी जाती है तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा, बाद में वो अलग भी हो जाती है। तो मूँगफली को हम लोग डालने के बाद दो तीन मिनट बिल्कुल हाथ नहीं लगाएंगे और उसका झाग थोड़ा सा कम हो जाएगा, यानी कि जो उसके ऊपर की कोटिंग है वो अच्छे से सेट हो जाएगी मूंगफली के ऊपर। उसके बाद उसको हल्के हाथों से हम लोग मिक्स कर देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें इसे फ्राई करना है तीन से चार मिनट के लिए। बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करेंगे, नहीं तो मूंगफली जो है जल जाएगी और उसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं लाना है इसमें। जब हल्का सा ये येलो दिखने लगे, हल्का सा गोल्डन कलर आ जाए, वैसे ही हम लोग इसको फटाफट निकाल लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी करारी वाली हमारी मूंगफली यहाँ पे रेडी है फ्रेंड्स। लेकिन इसके ऊपर से जो हम लोग मसाला बनाया है ना, उसको जब ऐड करेंगे ना तब इसमें असली मज़ा आएगा। तो हम लोग दूसरा बैच भी सेम इसी प्रोसेस से रेडी कर लेंगे। जब हम लोग मूंगफली ऐड कर रहे हों तो ध्यान रखेंगे फ्लेम को लो पे रखेंगे और सब ऐड करने के बाद फ्लेम को लो से मीडियम के बीच में कर देंगे और घड़ी देख के तीन से चार मिनट ही फ्राई करेंगे। तो ये देखिए हमारी एक एक मूंगफली में बहुत ही अच्छे से सारे मसालों की और मूंगफली बेसन और चावल की अच्छी सी कोटिंग आई है। अब इसमें हम लोग डालेंगे इसमें ये मैजिक मसाला, जिससे ये कि सुपर डुपर क्रंची वो क्रिस्पी तो है ही और ये काफ़ी टेस्टी और चटपटी बन जाएगी। और यहाँ पे इस मसालों की यदि कोटिंग नहीं हो रही है इसके ऊपर तो जो गर्म तेल है ना कढ़ाई में, उसका एक दो चम्मच यहाँ पे डाल दें और मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे तो बहुत ही आसानी से हो जाती है। तो ये देखिए हमारा देखने में ही ये इतना टेस्टी और चटपटी लग रही है, तो खाने में आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना ही टेस्टी होगा। तो इसे आप बना के ना दो से तीन सप्ताह के लिए स्टोर कर सकते हैं। इसलिए diwali आने वाली है तो पहले से ही आप diwali की तैयारी करके रख सकते हैं, इसे बना के रख सकते हैं। मिठाइयाँ तो बाद में भी बनती रहेगी। तो आज की ये बहुत ही ईजी और टेस्टी और चटपटी रेसिपी आपको कैसी लगी फ्रेंड्स, प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा और इसे ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नई और आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।